नमस्कार and I welcome to all of you in Global Lookout. दोस्तों रिसेंटली World Bank की एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है जिसका नाम है World Bank migration and development brief. इस रिपोर्ट में World Bank जो Remittance है उसके बारे में बताता है। Remittance आप लोग को पता ही होगा, इसका मतलब होता है हमारे कंट्री के जो लोग जो बाहर जाते हैं काम करने, उससे वो लोग जो पैसा कमाते हैं उसको दोबारा जो कंट्री में भेजते हैं उसको कहा जाता है Remittance. इस रिपोर्ट में प्रिडिक्ट किया गया है कि India जो है इस साल टोटल हंड्रेड बिलियन का Remittance जो है वो रिसीव करेगा। प्लस एक और पॉजिटिव डेवलपमेंट पिछले कुछ सालों में ये बताई जा रही है कि ऐसा मत समझ लेना कि ये जो पैसा आ रहा है ये इंडियंस जाते हैं छोटे मोटे काम करते हैं, जैसे कि लेबर वाला काम या फिर टैक्सी ड्राइवर, ये सब करके वो जो पैसा भेजते हैं वो है। पिछले कुछ सालों में ऐसा देखा गया है कि जो हाई स्किल्ड वर्क जो होता है, जैसे कि डॉक्टर, इंजीनियर, इस तरह के एनआरआई, उनके द्वारा पैसा जो भेजा गया है उसमें बढ़ोतरी देखी गई है। तो high skilled work in high income countries के थ्रू जो Remittance आता है India में, उसमें इंक्रीज देखा गया है पिछले कुछ सालों में। और जानेंगे इसके बारे में और डिटेल में इस video में, बस आपको एंड तक बने रहना है और अगर video अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करना। बारह परसेंट का टोटल इंक्रीज हुआ है Remittance इनफ्लो में India में लास्ट ईयर, यानी कि लास्ट ईयर जितना Remittance आया था कंट्री में उससे बारह परसेंट ज्यादा आया इस बार। यहाँ डाटा आप लोग देख सकते हैं दो हज़ार इक्कीस बाईस में टोटल 89 बिलियन यूएस डॉलर का Remittance आया था और दो हज़ार बाईस तेईस के साल में यानी इस साल जो है ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है ये हो जाएगा सौ बिलियन यूएस डॉलर तक का। India के लिए अगर हम लोग इसकी इंपॉर्टेंस की बात करें तो लास्ट ईयर India में जो टोटल Remittance था वो बराबर था तीन परसेंट ऑफ जीडीपी के। तो आप लोग देख सकते हैं Remittance का कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन है हमारे जीडीपी में। टोटल तेईस मिलियन का इंडियन डायस्पोरा है जो कि बाहर रहता है। तो हमेशा तो नहीं, लेकिन कभी-कभार ये जो बढ़ता हुआ Remittance है ये इनकी अर्निंग को भी रिफ्लेक्ट करता है। हालाँकि और रीजन हो सकते हैं Remittance बढ़ने के बिना इनके अर्निंग इंक्रीज के, लेकिन बहुत हद तक ये, ये भी शो करता है कि जो ये बाहर डायस्पोरा रह रहा है इंडियन, वो कमा बेटर रहा है। साथ ही साथ Remittance जो होता है इसको अक्सर जो है पॉवर्टी एलिवेशन, बर्थ वेट, यहाँ तक कि स्कूल एनरोलमेंट से भी लिंक किया जाता है। तो काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर है Remittance किसी देश की Economy के लिए। India के बाद नेक्स्ट पे आपको मिलेगा यहाँ पर Mexico, और ये जो अंतर है फर्स्ट पे यानी India पे और सेकंड में यानी Mexico में, ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। India का जो टोटल एक्सपेक्ट किया जा रहा है वो हंड्रेड बिलियन का एक्सपेक्ट किया जा रहा है और Mexico का कहा जा रहा है ये होगा अराउंड सिक्सटी बिलियन यूएस डॉलर का। इसी से आप लोग अंदाजा लगाइए कि India जो है वो कितना ज्यादा आगे है इस चीज में। Mexico के बाद है China और उसके बाद है Philippines. इसके अलावा ये चारों कंट्री सिर्फ मिला के अकेले 54% ऑफ Remittance receive अकाउंट करती हैं, यानी कि जितना भी Remittance ट्रांसफर हुआ है उसका अकेले 54% इन्हीं कंट्रीज में हुआ है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, highly skilled migrants from US, UK, Singapore, इनके थ्रू Remittance इनफ्लो कंट्री में बढ़ा है, जो कि सिग्नल करता है कि पहले की तरह जैसे मिडिल ईस्ट कंट्री जैसे कि सऊदी, यूएई, इस सब में जाके जो लेबर का काम करते थे छोटे-मोटे वर्कर्स, उसमें नहीं बल्कि हाई स्किल्ड वर्क में भी इंडियंस को जो है बाहर काम मिला है। लेकिन इसका एक नेगेटिव साइड भी है, वो ये कि ये ब्रेन ड्रेन की ओर भी सिग्नल करता है, यानी कि India के डॉक्टर, इंजीनियर, एंटरप्रेन्योर ये India में काम करने के बजाय बाहर जाके काम करना पसंद कर रहे हैं। हाई इनकम कंट्रीज जैसे कि यूएस, यूके, Singapore से जो Remittance आता है ये 36 परसेंट तक पहुँच गया और 2016-17 में ये हुआ करता था 26 परसेंट का। इसके कंपैरिजन में जो गल्फ कंट्री से Remittance आता था वो 2016-17 में हुआ करता था चौवन परसेंट का और अब हो गया 28 परसेंट का। India की Economy के लिए ये और भी इस साल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि Covid, Russia Ukraine war, monetary tightening जो वेस्टर्न कंट्रीज ने अपनाया है, उसके अलावा आने वाला रिसेशन जो है, इन सबको देखते हुए इन सबसे बचने के लिए India ने जो है पिछले साल 100 बिलियन तक का फॉरेन एक्सचेंज जो है वो लूज किया है, तो उसकी जो थोड़ी बहुत भरपाई है वो यहाँ से हो जाएगी। वो 12 परसेंट का ये जो इंक्रीज है India का, वो ऐसा नहीं है कि पूरे साउथ एशियन कंट्रीज में देखा गया है। बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका में Remittance Receipt जो है ये डिक्लाइन करेगा, ऐसा एक्सपेक्ट किया गया है इस रिपोर्ट में, due to domestic and external shock. लेकिन ऐसा भी कहा गया इस रिपोर्ट में कि कुछ डिक्लाइन जो है वो इस वजह से हुआ है क्योंकि जो इन कंट्रीज का डायस्पोरा था उसने एक्सचेंज रेट डेप्रिसिएशन को देखते हुए फॉर्मल रूट के थ्रू ना भेज के बल्कि ब्लैक मार्केट के थ्रू अपना ज्यादा पैसा भेजा। Now India का ये जो बढ़ता हुआ Remittance है, इसके जो रीजन है वो बताया जा रहा है कि wage hikes, post pandemic employment demand जो बढ़ी वो, क्योंकि कोविड लॉकडाउन के वजह से काफ़ी बिजनेस बंद हो गए थे और जब लॉकडाउन खुला तो ये जो डिमांड है एम्प्लॉयमेंट की वो बढ़ी उसकी वजह से। इसके अलावा रशिया यूक्रेन वॉर के बाद जो गल्फ कंट्रीज से ऑयल एम्प्लॉयमेंट बढ़ी वो, और साथ ही साथ जो रुपए का वीक होना हो गया, ये सबने कंट्रीब्यूट किया है India के जो Remittance ग्रोथ है उसमें। दरअसल होता क्या है कि जो एनआरआईज होते हैं ये वेट करते हैं कब जो रुपए है वो वीक हो और तब हम लोग अपना पैसा भेजें, तो इससे होगा क्या कि हम लोग को सेम डॉलर के बदले में ज़्यादा रुपए मिलेगा। और हाल में क्योंकि रुपए वीक हुआ है इसलिए अब इन लोग ने जो है अपना पैसा है वो ज़्यादा भेजना शुरू किया है। ओवरऑल वर्ल्ड की अगर हम लोग बात करें टोटल पाँच परसेंट से Remittance जो है वो ग्रो की है इस साल। इसके अलावा रीजन वाइज भी डाटा इस इस रिपोर्ट में मेंशन किया है। इसमें ईस्ट अफ्रीका और पैसिफिक रीजन की बात करें तो इस रीजन के लिए 0.7 परसेंट से इंक्रीज हुआ है और टोटल 134 बिलियन का Remittance एक्सपेक्ट किया जा रहा है। और फिर इसी रीजन में अगर हम लोग China की बात करें तो इसका चार परसेंट से Remittance जो है वो डिक्रीज करेगा इस साल। Due to Covid related restriction जो लगाए हैं China ने, उसकी वजह से लोगों का जो बाहर जाना है वो इम्पॉसिबल हो गया है और इसी वजह से इनका जो Remittance है वो डिक्रीज करेगा। फिर यूरोप और सेंट्रल एशिया रीजन की बात करें तो 10.3 परसेंट से यहाँ का इंक्रीज हुआ है और टोटल 75 बिलियन का Remittance आएगा इस साल। इस रीजन के लिए रूबल का जो अप्रिशिएट करना डॉलर के कंपेयर में ये एक बड़ा फैक्टर है। साथ ही साथ ऑयल के प्राइस बढ़ना ये भी एक बड़ा फैक्टर है सेंट्रल एशियन कंट्रीज को, जिसकी वजह से ज़्यादा Remittance मिला है। उसके बाद कैरिबियन कंट्रीज और लैटिन अमेरिकन कंट्रीज जो है यहाँ पर 9.3 परसेंट से ग्रो करेगा और टोटल 142 बिलियन का Remittance इनको मिलेगा इस साल। यूएसए इन कंट्रीज के लिए बहुत बड़ा सोर्स है जहाँ से इन लोग को Remittance रिसीव होता है। फिर मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीकन डेवलपिंग कंट्रीज की बात करें तो यहाँ पर जो है।
2.5 परसेंट से इंक्रीज करेगा Remittance और टोटल 63 बिलियन का इन लोग को Remittance मिलेगा 2022 में। साउथ एशियन कंट्रीज की बात करें तो 3.5 परसेंट से ग्रो करेगा और टोटल 163 बिलियन का Remittance इन लोग को मिलेगा। और इसी रीजन में आप लोग को पता होगा India भी आता है। इस रीजन में अगर हम लोग India को छोड़ दें जिसका 12 परसेंट से ग्रो करेगा, उसके अलावा नेपाल को छोड़ दें जिसका 4 परसेंट से ग्रो करेगा, तो इस पूरे रीजन का 10 परसेंट से डिक्लाइन करेगा Remittance. लेकिन इन दोनों कंट्रीज के Remittance में जो ग्रोथ हुई है उसकी वजह से ओवरऑल रीजन का 3.5 परसेंट से ग्रो करेगा। लास्ट में सब सहारन अफ्रीकन कंट्रीज है, यहाँ पर जो है 5.2 परसेंट से ग्रो करेगा और टोटल 53 बिलियन का हो जाएगा Remittance Receipt. एक इंपॉर्टेंट मेंशन जो इस रिपोर्ट में और किया गया है वो है मनी सेंड करने की कॉस्ट जो होती है वो। इसमें बताया गया है कि ऑनलाइन या फिर मोबाइल के थ्रू या फिर किसी भी डिजिटली फॉर्म में मनी सेंड करने की कॉस्ट आती है, वो 200 डॉलर अगर सेंड करना है तो आपको कॉस्ट आएगी 3.5 परसेंट की। और वहीं अगर हम लोग डिजिटली ना सेंड करें इसे तो ये कॉस्ट आती है 6 परसेंट की। तो डिजिटली सेंड करने से कॉस्ट तो कम आती है, लेकिन एक बड़ी चीज यहाँ पर यह है कि सिर्फ सिर्फ वन परसेंट ऑफ टोटल ट्रांसफर जो होता है सिर्फ वही होता है डिजिटली फॉर्म में, क्योंकि एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म से रिलेटेड जो रेगुलेशन है उनकी वजह से ये जो ऑनलाइन ट्रांसफर है इसको काफी ज्यादा रेस्ट्रिक्ट करके रखा गया है। थोड़ा इस रिपोर्ट के बारे में भी जान लेते हैं। World Bank migrant and development brief report जो है ये प्रिपेयर की जाती है migration and remittance unit development economies के द्वारा। ये primary research and data arm है World Bank का। माइग्रेशन से रिलेटेड जो भी डेवलपमेंट होती है उनके बारे में ये बताता है लास्ट सिक्स मंथ के टाइम पीरियड में। ये मीडियम टर्म में जो प्रोजेक्शन होती है Remittance की मीडियम इनकम कंट्रीज के लिए वो ये बताता है। प्लस हाल में हो क्या रहा है कि आप लोग ने सुना होगा कि काफी कंपनीज जो है वो ले ऑफ कर रही है रिकॉर्ड लेवल पे, और ये प्रोसेस अभी बताया जा रहा है कि और थोड़ा चलेगा कुछ टाइम तक। दूसरा ये भी कहा जा रहा है कि नेक्स्ट ईयर तक India का जो टोटल Remittance Receipt होगा वो होगा 110 बिलियन यूएस डॉलर का। तो ये दोनों तरीके के कॉन्ट्राडिक्टरी व्यूज जो हैं वो आ रहे हैं अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन की ओर से, अलग-अलग एनालिस्ट की ओर से। मैं यहाँ आपसे पूछना चाहूंगा कि आपको इसमें क्या लगता है, क्या नेक्स्ट ईयर भी India का जो Remittance है वो इस परसेंटेज से इंक्रीज कर पाएगा? क्योंकि सिर्फ 10 परसेंट से ही अगर इंक्रीज करता है तभी हम लोग 110 बिलियन का जो टारगेट है वो हम लोग अचीव कर लेंगे। क्या ये हो पाएगा कि नहीं, या फिर ये जो ले ऑफ है इसकी वजह से एक बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा India में जो Remittance आता है उस पर? इसका जवाब दीजिएगा मुझे कमेंट में। I hope ये video आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.